Hi guys, welcome back. आपका अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है गाइस। आज के इस वीडियो में हम iPhone 7 का full review करेंगे 15.8.1 के नए स्टेबल अपडेट में। ये अपडेट iPhone 7 पे कैसा परफॉर्म कर रहा है, Performance की बात करेंगे, साथ में Battery Life और बैटरी बैकअप की, और साथ में हीटिंग के बारे में भी डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि आपको ये जो अपडेट है इस आईफोन के ऊपर यूज़ करना चाहिए, इंस्टॉल करना चाहिए या नहीं, आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो इस अपडेट का जो साइज़ है, एप्पल ने जब इसे रिलीज़ किया था 144.4 मेगाबाइट्स मेरे को रिसीव हुआ है। इसको मैंने अपडेट किया था 15.8 के पुराने अपडेट से। तो यहाँ पर बात करते हैं अब इस डिवाइस के सबसे पहले Performance के बारे में। Performance वाइज ये जो डिवाइस है कैसा काम कर रहा है आप देख सकते हो। यहाँ पर जो ऐप ओपनिंग स्पीड है इस डिवाइस की काफ़ी बढ़िया है, वेल मेंटेन्ड है। आप ऐसा नहीं बोल सकते कि इस डिवाइस में आपको कोई भी इशू देखने को मिलने वाला है। जो लॉक स्क्रीन में और होम स्क्रीन के ऊपर आपको कोई भी लैगिंग इशू फेस नहीं होगा। ये जो अपडेट्स हैं एप्पल इसीलिए प्रोवाइड कर रहा है इन अपने पुराने डिवाइसेस को, क्योंकि उनको और भी ज़्यादा मेंटेन किया जा सके बैटरी को लेकर और इस इन डिवाइसेस की Performance को लेकर। और साथ में आप देख सकते हो इस डिवाइस में आईफोन की स्टोरेज जो है वो भी काफ़ी जल्दी कैलकुलेटिंग कर देता है। बट यहाँ पर जो है अभी कैलकुलेटिंग शो हो रहा है, अब इसने कैलकुलेट कर दिया है कम्प्लीटली। जब मैं 15.8 के पुराने अपडेट को यूज़ कर रहा था तो उस अपडेट में मेरे को काफ़ी ज़्यादा ये इशू देखने को मिल रहा था कि जो आईफोन का सिस्टम डेटा है वो कैलकुलेटिंग ही शो करे जा रहा था। तो वो जो इशू है ये इस नए अपडेट में एप्पल ने कम्प्लीटली फिक्स कर दिया है। और साथ में यहाँ पर बात करते हैं Battery Life और बैटरी बैकअप के बारे में। Battery Life जो है वो डिपेंड करता है आपकी कितनी मैक्सिमम कैपेसिटी हो रखी है। अगर आपके पास 80% या 90% वाला iPhone 7 है आज के टाइम पे भी, तो शायद वो आपको काफ़ी बढ़िया बैटरी बैकअप प्रोवाइड करवा सकता है। बट मेरे केस में मुझे इसको 2-3 बार चार्ज करना पड़ जाता है अगर मैं इसके ऊपर थोड़ा सा इंस्टाग्राम वगैरह भी यूज़ कर लूँ तो। तो पहले इसकी बैटरी जो है वो 68% यानी कि सर्विस के ऊपर हो रखी है। तो ये कुछ एप्लीकेशंस मैं डे टू डे रूटीन में यूज़ करता हूँ iPhone 7 के ऊपर। सबसे ज़्यादा मैं यहाँ पर इंस्टाग्राम और यूट्यूब को ही वॉच करता हूँ इस डिवाइस के ऊपर, और कोई भी एक्टिविटी इसके ऊपर नहीं होती है, ना ही इस डिवाइस के ऊपर मैं कोई गेमिंग वगैरह करता हूँ। और साथ में लास्ट नंबर के ऊपर बात करते हैं इस डिवाइस की पर यहाँ पर हीटिंग के बारे में। हीटिंग जो है इस डिवाइस की मेरे को अभी तक देखने को नहीं मिली, क्योंकि मैं इतना ज़्यादा हैवी इस डिवाइस को यूज़ नहीं करता हूँ। और साथ में जो वाईफाई का जो पुअर कनेक्शन इशू है वो भी मेरे को इस अपडेट में देखने को नहीं मिला। वाईफाई कनेक्टिविटी जो है काफ़ी बढ़िया चल रही है इस डिवाइस के ऊपर।
इस नए लेटेस्ट अपडेट में। इसीलिए ये जो अपडेट है काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है बैटरी बैकअप को लेकर और साथ में यहाँ पर इस डिवाइस की Performance को भी लेकर। इसीलिए आपको इस अपडेट को ज़रूर इंस्टॉल करना चाहिए अपने iPhone 6s और iPhone 7 और 7 प्लस के ऊपर, क्योंकि ये तीनों डिवाइसेस जो हैं इस लेटेस्ट अपडेट को सपोर्ट करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में। So thanks For Watching.